हाय फ्रेंड्स, अभी कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाया था कि ऐप बेस्ड इंडस्ट्री की शुरुआत कैसे की जाए, शुरुआत करते समय कितनी फंडिंग लगेगी, कितना समय लगेगा और कब आप प्रॉफिट कमाना शुरू कर देंगे, और प्रॉफिट कमाने के बाद जब आप इन्वेस्टर के पास जाएंगे तो कैसे आप फंडिंग ले सकते हैं। तो बहुत सारे लोगों का एक प्रश्न आया है कि सर, बहुत सारी इंडस्ट्री कई जगह सेट हो चुकी हैं, बहुत सारी ऐप ने बड़ा मार्केट शेयर कैप्चर कर लिया है, अब उसमें एंटर कैसे किया जाए। तो आज जिस विषय पर हम बात करने वाले हैं वो ये है कि अगर किसी भी business में ऑलरेडी बड़े-बड़े ब्रांड्स आ चुके हैं, उसके बाद भी उसी इंडस्ट्री में जगह कैसे बनाएं, ये बहुत महत्वपूर्ण है। आप जानते हैं कि टुडेज लग्जरी टुमारोज नेसेसिटी, जो आज की लग्जरी है ना, वो कल की नेसेसिटी बन जाने वाली है। टैक्सी ऐसी सर्विसेज में uber, ola और मेरू जैसी कंपनी ने एक ऐसा मार्केट पेनिट्रेशन क्रिएट किया जहां पर टैक्सी को लग्जरी माना जाता था, आज वो नेसेसिटी में कन्वर्ट हो गई, मतलब लोगों को एक बेसिक ज़रूरत लगने लगी। लेकिन एक नई कंपनी जब मार्केट में आती है ना, तो उसको ये स्टडी करना बहुत ज़रूरी होता है कि कौन-कौन सी ऐसी कमियां हैं जो एग्जिस्टिंग ऐप या इंडस्ट्री में वो कमियां पूरी नहीं हो पा रही हैं। तो वहीं पर एक नई कंपनी आती है जिसने देखा कि ola और uber दोनों मिलकर मार्केट के बहुत बड़े शेयर को कैप्चर कर चुकी हैं, लेकिन उसके बाद भी कोई ना कोई ऐसी प्रॉब्लम जरूर होगी जो कंज्यूमर फेस कर रहा होगा, और उस कंज्यूमर को पहचाना एक कंपनी ने जिसका नाम है rapido. और rapido company two wheeler taxi service को लेकर आई, लेकिन उन्होंने देखा कि टू व्हीलर टैक्सी सर्विस को कौन इंप्लीमेंट करेगा या कौन ऑक्यूपाई करेगा। तो rapido कंपनी ने स्टडी किया कि ये दो प्रॉब्लम है, एक तो टाइम की प्रॉब्लम और एक money की प्रॉब्लम। अगर हम इन दोनों प्रॉब्लम्स को सॉल्व करें तो हम मार्केट में अपनी नई जगह बना सकते हैं। जबकि ola और uber जैसी कंपनी भी अपनी टू व्हीलर टैक्सी लेकर आई थी, लेकिन rapido ने स्टडी किया कि ola और uber जैसी कंपनी टीयर 2 टीयर 3 सिटीज़ में नहीं है। तो यहाँ से business मॉडल की शुरुआत हुई कि ऐसी जगह जहां पर ola और uber की सर्विस नहीं है, टू व्हीलर टैक्सी नहीं है, लोगों के पास अफोर्डेबिलिटी नहीं है, लोगों के पास टाइम की प्रॉब्लम है, तो वहां पर हम काम शुरू करते हैं। और rapido ने एक नया पेनिट्रेशन क्रिएट किया टीयर 2 और टीयर 3 सिटीज़ में, जहां पर उन्होंने बहुत अच्छे से लोगों को सर्विस देना शुरू किया। फ्रेंड, जब सर्विस देना शुरू करते हैं ना, तो बहुत सारे क्वेश्चन एंड क्वेरीज जो होती हैं वो कंज्यूमर की होती हैं। धीरे धीरे आप उन प्रॉब्लम्स को जब सॉल्व करते हैं तो आपके हाथ में business की राइट स्ट्रेटेजी बनती है। तो rapido जैसी कंपनी ने देखा कि भारत जैसे देश में जहां पर टीयर 2 और टीयर 3 सिटीज़ में लोग टू व्हीलर को तो यूज़ करते हैं, लेकिन एज अ टैक्सी लेडीज़ को एक प्रॉब्लम है कि वो जेंट्स के साथ बाइक पर घूमना या जाना कंफर्टेबल नहीं समझती या उनकी फैमिली अलाउ नहीं करती। तो उन्होंने एक नया मार्केट सेगमेंट क्रिएट किया। मार्केट की ज़रूरत को समझते हुए उन्होंने लेडीज़ बाइकर्स को कैप्टन बनाना शुरू किया, और जब लेडीज़ बाइकर्स वहाँ पर आई, लेडीज़ स्कूटीज़ लेकर वहाँ, वहाँ पर आई, तो बाकी लेडीज़ भी उनके साथ ट्रैवल करने में बहुत कंफर्टेबल हो गई।
दूसरी जो समस्या उन्होंने सॉल्व की कि हर व्यक्ति जो ऐप का इस्तेमाल कर रहा है वो हाईली एजुकेटेड नहीं है, वो ऐप फ्रेंडली नहीं है, तो वहाँ पर कॉल बटन का ऑप्शन भी दिया गया, जिसकी वजह से एक नया मार्केट सेगमेंट क्रिएट हुआ। और उसके बाद बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है कि अगर आप अपनी इंडस्ट्री में बहुत बढ़िया से business करना चाहते हैं ना, और एक एग्जिस्टिंग मार्केट शेयर को कैप्चर करना चाहते हैं, तो आपको कुछ महत्वपूर्ण बातों पर ध्यान देना होगा, जिस पर ध्यान rapido जैसे ब्रांड ने दिया। नंबर वन, कंज्यूमर बिहेवियर। आपको सबसे पहले अपने कंज्यूमर का बिहेवियर समझना होगा कि उस कंज्यूमर के हिसाब से उसकी नीड क्या है, उसकी प्रॉब्लम्स क्या हैं, उन प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन क्या है। उसके बाद second important thing, that is solution of your common problem. लोगों की एक कॉमन प्रॉब्लम क्या है, उसका सॉल्यूशन। और कॉमन प्रॉब्लम क्या थी? टाइम एंड money बोथ। इसके अलावा रिसर्च ऑफ मार्केट। मैंने आपसे कहा था कि बड़े-बड़े ब्रांड ola या uber जैसी कंपनीज टीयर टू और टीयर थ्री सिटीज़ में अपने पैर नहीं जमा पाई, तो यहाँ पर मार्केट रिसर्च rapido ने की कि कौन सा ऐसा क्षेत्र है जहाँ पर हम जाकर मार्केट शेयर कैप्चर कर सकते हैं। और जब आप लिमिटेड एरिया में काम करते हैं ना, तो वहाँ पर आपको काम करने के लिए ज़्यादा रिसोर्सेज और ज़्यादा मैन पावर भी नहीं चाहिए होती है, जिसकी वजह से आप आसानी से अपनी कॉस्ट को मीटअप कर सकते हैं और अपनी कंपनी को प्रॉफिट मेकिंग कंपनी बना सकते हैं। और जैसी आपकी कंपनी प्रॉफिट मेकिंग होती है ना, तो आपके पास मार्केटिंग का बजट बढ़ जाता है, जिससे आप अपने business को एक्सपेंशन की ओर ले जा सकते हैं। इसके अलावा टेस्ट योर आइडियाज़, ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है किसी भी नई इंडस्ट्री में एंटर करने के लिए। आपके माइंड में business के unique and different different ideas आते हैं, लेकिन हर आइडिया सफल हो ऐसा भी नहीं होता। लेकिन कुछ आइडियाज़ ऐसे होते हैं जो आपकी business को नए आयाम तक ले जा सकते हैं। इसीलिए अपने business ideas को ज़रूर टेस्ट करें। जब आप लगातार टेस्टिंग करते रहेंगे तो आपके हाथ में एक ऐसा फार्मूला ज़रूर आएगा जो आपकी कंपनी को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाएगा, और यही काम rapido ने किया। ये सबसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है जब भी हम किसी business को एस्टेब्लिश करना चाहते हैं। अब चाहे आप ऑफलाइन business करें या ऑनलाइन business करें, वहाँ कितने भी ब्रांड्स हों, आपको केवल ज़रूरत है तो ये समझने की कि कैसे आप ब्रांड के पेनिट्रेशन को तोड़ सकते हैं। उन ब्रांड्स के होते हुए भी कौन सी ऐसी प्रॉब्लम है जो कंज्यूमर की सॉल्व नहीं हो पा रही है। जब आप उस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन लेकर आते हैं तो आप आसानी से उस इंडस्ट्री में बहुत अच्छा मार्केट शेयर कैप्चर कर सकते हैं। इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि उस इंडस्ट्री में कितने एग्जिस्टिंग ब्रांड्स पहले से हैं। ऐसे बहुत सारे उदाहरण हैं। इसके लिए आप मेरा एक वीडियो ज़रूर देखें कि एग्जिस्टिंग ब्रांड्स के साथ जब एक नया ब्रांड आता है तो वो मार्केट की कौन सी प्रॉब्लम को सॉल्व करता है, जिसकी वजह से वो अपने business को एस्टेब्लिश करता है। फ्रेंड्स, कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में लिखकर अपना प्रश्न ज़रूर बताएं। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।